So friends, although thirty first December की Last Date में काफ़ी सारे काम करने हैं, बट अभी हम जो बात कर रहे हैं ये उस स्कीम के बारे में बात कर रहे हैं जिसके बारे में एक्सटेंशन की कोई रिक्वेस्ट नहीं कर रहा है और इसकी Last Date है फाइलिंग की, मतलब डेक्लारेशन की थर्टी फर्स्ट दिसंबर, और अगर कोई पेमेंट करनी है तो उसकी Last Date है थर्टी फर्स्ट मार्च। इस स्कीम में जाने का बेनिफिट क्या होता है कि आप ह्यूज पेनल्टी से बच जाते हो जो आपको हंड्रेड परसेंट से लेकर थ्री हंड्रेड परसेंट तक लग सकती हैं। उन सभी पेनल्टी से आप बच जाओगे, सारी प्रोसीडिंग से बच जाओगे, सब खत्म हो जाएगा। तो गाइज इसके डेक्लेरेशन का मतलब क्या होता है? डेक्लेरेशन का मतलब है कि आपको फॉर्म फाइल करना है इकतीस दिसंबर तक, बट कोई पेमेंट है तो वो करनी है थर्टी फर्स्ट मार्च तक विदाउट एनी पेनल्टी, कोई प्रोसीडिंग नहीं होगी। तो इस स्कीम का ये बेनिफिट है। तो इस स्कीम की एक्सटेंशन के रिगार्डिंग भी आपको बात करनी चाहिए। इसी की स्कीम का इतना बेनिफिट है, अगर कोई टीपी ऑडिट में डॉक्यूमेंटेशन नहीं दिए या कोई आपका केस चल रहा है, असेसमेंट चल रहा है, जिसके पास, जिसके लिए आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है, तो आप इस स्कीम में जाकर बेनिफिट ले सकते हो। तो इस स्कीम की भी डेट एक्सटेंड होनी चाहिए और इस स्कीम का गवर्नमेंट को भी काफ़ी बेनिफिट मिला है, उनको इस स्कीम में काफ़ी सारे केसेस मिले हैं। अब हम बात करते हैं वायरल न्यूज़ की, जो न्यूज़ इतनी वायरल हो रही है और बताया जा रहा है कि GST Annual Return जो नाइनटीन ट्वेंटी की है उसको एक्सटेंड कर दिया थर्टी फर्स्ट मार्च तक, थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक। तो गाइज इसमें कोई हमारा उन्होंने कोई बेनिफिट नहीं किया। ये तो नाइनटीन ट्वेंटी के जो फॉर्म्स है आई दिसंबर में है, सेकंड वीक ऑफ दिसंबर, इसकी डेट एक्सटेंड करके कोई उन्होंने बेनिफिट नहीं दिया हमें। ऑल्दो इसका कोई भी फॉर्मल Notification नहीं आया, मैं आपको बता दूं कोई फॉर्मल Notification नहीं है, बट गवर्नमेंट ने मान लिया है कि नाइनटीन ट्वेंटी की डेट को हम एक्सटेंड कर रहे हैं इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस तक, G S T R nine, nine A and nine C. Eighteen nineteen के रिगार्डिंग GST का कोई बात नहीं हुई, Income Tax का भी कोई फॉर्मल Notification नहीं आया, बट नाइनटीन ट्वेंटी के लिए बता दिया, बट फॉर्मल Notification अभी भी आना बाकी है। बट ये इकतीस मार्च भी आप हमें क्या डेट दे रहे हो, ये तो आपको देना ही था, ये तो खुद का आपका फॉल्ट है। आपके तो फॉर्म ही सेकंड वीक में आया तो डेट क्या एक्सटेंड नहीं करोगे, और वो भी सिर्फ तीन महीने दिए हैं। तो गाइस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो लाइक कर देना, and till then thanks for watching.